नमश्कार, मैं डॉक्टर योगिता, आपको आज की सेशन में स्वागत करते हूँ. आज की सेशन में मैं आपको इस्थ्यान की पूरी प्रक्रिया द्वारा गहरी नीत्रा में ले जाओगी. आईए जानते हैं आज की प्रक्रिया को किस प्रकार करेंगे जिससे आपको सुख़द मीन की प्राप्टी होगी आईए ध्यान शुरू करते हैं कमरे के लाइट्स बंद कर दीजिए और धीरी से अपने बिस्तर पर लेट जाज़ बिलकुल आराम दायक स्थिते में सवासन के स्थिते में लेट सकते हैं पीट के पल लेटे पैरों के पीच एक से तेर फिट के दोरी हथेलिया आसमान की ओर आखे बंद कर ले पूर्ण आराम दायक स्थिते में लेट जाएं धीरी धीरी लंबी गहरी सास लें और शरीर को धीला करता जाएं बिलकुल धीला ये जरूरी नहीं कि आप मेरी सभी शब्दों को ध्यान से सुनें अपने मन को बस मेरी आवास के साथ पहने देजे अगर प्रक्रिया के बीच में ही आप सोचाते हैं तो विश्वास रखें कि यह प्रक्रिया बड़ी गहराई से आपके अंतरमन पर काम कर रहा है अब एक लंपी गहरी सांस लीजी और अब उसे धीरे से छोड़े हर बाहर जाते हुए सांस आपके शरीर के ठकान जिनता को आप से दूर ले जारा है अपने पूरी शरीर को अपने मन में देखे अपने बोड़ी का स्कैन करे ठीक उसी प्रकार देखे जिस प्रकार आप किसी दरपड में अपने आप को देखते हैं मानों आपके उपर एक बहुत बड़ा दरपन टंगा हुआ है और आप उसमें अपने आप को देख रहे हैं अपने प्रतिब्यम को देख रहे हैं दोनों पैरों को देखें पैरों की उंगलियों को देखें और उसे ठीला छोड़ते पैरों की मास पेश्यों को टाइट करें और ठीला छोड़तें चांग की मास पेश्यों को दाइट करें और उसे ठीला छोड़तें एक लंबी गहरी सास अंदर और सास छोड़तें दोनों पैरों को ठीला छोड़तें चांग की मास पेश्यों को टाइट करें और ठीला छोड़तें आपका पूरा शरीर ठीला पड़ रहा है जो जो आप मेरी आवास को सुन रहे है त्यों त्यों आपका मन शान्थ हो रहा है आसपास जो भी आवास आ रहे है मन में जो विचार उठ रहे है वो आपके शरीर को और ठीला कर रहा है आप आराम की अवस्था में जो रहे हैं अपने तोनों हाथों को देखें मुठे को सोर से बंद करें और ठीला छोड़े अब अपने चहरे को देखें मन में मुस्कुराई अपने आपको देखें मुस्कुराते हुए चहरे को बिलकुल ठीला पर रिलैक्स छोड़ें आपका पूरा शरीर ठीला पड़ रहा है आप मिश्राम की अवस्था में जा रहे हैं अप सासों की कती को महसूस करें बिलकुल सामान यहो जाने दें आप महसूस करेंगे कि आपके सासों की कती ठीमी पड़ रही है आपका मन और शान्थ हो रहा है अब आप पूरी तरह से रिलाक्स फील कर रहे है शरीर शिथिल हो रहा है कुछ देर बस यू ही सुनते रहे कानों में जो भी आवास आ रहा है हवा की आवास सन्नाटे को इस संकीत की आवास मेरी आवास कुछ देर के लिए जब जब सुनते रहे सब शान्थ होता जा रहा है अब आप गहरे नीन में जा रहे है शरीर शून्य पढ़ रहा है मन पिलकुल शून्य हो गया है इस शूने को अनभाफ करें अब सुकून की दुनिया में जा रहे हैं करपना करें आप किसी तालाब के पास बैठे हुए हैं शाम का समय हो रहा है तालाब में बद तक सुन्दर सुन्दर मचलिया खेल रही है तालाब के चारों तरफ एक बड़ा सा बगीचा है जिसमें संदर संदर फूल खिले हुए है फूलों से बहुत अच्छी खुश्पू आ रही है महसूस करें या खुश्पू तालाब का पानी आपको सुकून दे रहा है अब थीरी थीरी तालाब की मचलिया शान्द हो रही है बत्तक शान्द होकर एक जगा पर पैट गए है मचलियों के शान्द होने से आपका मन शान्द हो गया है मेरे आवास के साथ ही आपको सारे दृश्य की छलक दिख रही है अब हर वो दृश्य महसूस कर रहे है चिव्यों की चाचाहाट की आवास शाप की सीतल हवाए तालाप का पानी बिलकर शान्द हो गया है अब आप देखेंगे सोरज धीरी धीरी बातलों के पीछे छुप रहा है सोरज की धलने से पहले का दृश्य आपको देख रहा है बातलों के पीछे लालिमा दिख रही है कितना संदर दृश्य बातल के नीचे तालाप का पानी यह सारे दृश्य आपको पेहद आनंदित कर रहे है धीरी धीरी सोरज धलता जा रहा है आप पूरी तरह से रिलेक्स हो रहे है आपकी सारी धकान चिनता उसी प्रकार से आप से दूर जा रही है जैसे यह शाम ढ़र रही है अब आप नेल की गहराई में जा रहे हैं आपका शरीर वा आपका मन शून्य हो गया है अब गहरी नित्रा में जा रहे है जैसे ही सूरज ठल जाएगा अपने इनकी गहराई में चले जाएंगे मेरे तीन किंते ही यह सूरज ठल जाएगी एक दो धीरे धीरे अब और गहरे नीन में जा रहे है तीन यह सूरज पूरी तरह से ठल गया आप गहरे नीन में है गहरे और गहरे नीन में आपकी नीन इतनी सुखर इतनी गहरी है कि अगर किसी तरह किसी कारण बश आपकी नीन तूटती है बड़ी ही आसानी से उस गहरी नीन में सूझाते है आप जैन के नीन सूते है आपका अंतर मन जानता है कि हर गुसरते दिन के साथ आप और जादा खुलकर जी रहे है परको और आप से सोचाए